सक्ति सक्ति नाम सुनते ही हमारे थिमांग में सबसे पहले किसी इंसान का नाम आता है या फिर देवी देटा का नाम आता है उनके पास भी यथा सक्ति है इस संसार को चलाने के लिए पर हम आज बात करने वाले सक्ति प्रोसेसर के बारे में जो एक इंडियन प्रोसेसर है और तो बहुत ही कमाल का हो सकता है इंस प्रिचर या फिर नहीं तो हाई गाइज आई एम सन्नी एंड यू आ वागिंग सन्नी टॉप हमारे फॉन में जेनरली दो तरह के प्रोसेसर देखने को मिलता है या फिर सनेप ड्रेगन या फिर मीडिया टेक के और यह दोनों प्रोसेसर बहुत ही कमाल के होते हैं फॉन के लिए और कुछ ऐसे भी कमपनी है जिनके अपने प्रोसेसर होते हैं जैसे कि सेमसंग, एपल, ओन और बी केसारेफोन जिनके अपने प्रोसेसर होते हैं और ये भी बहुत형 अच्छे प्रफों करते हैं और फिरबार्याती लेक्टव की तो लेक्टोप में हमें से जीocado देखने को मिलता है पिर कि सकती प्रोसेसर को पूरी तरह से इंडियामें डिवलोप किया गया है वो और फिर बात तक्ति प्रोसेसर एक ताप का माईक्रो प्रोसेसर जो पावर्ड वायले सिस्टम एड नेट्वर्किंग सिस्टम के लिए बनाए गया और इसका मतलब यह वक यह दिफरेंट सेक्टर के लिए बनाये गया मतलब हर सेक्टर के लिए हर प्रोसेसर को बनाया गया है तो यह बहुत ही अच्छी बात है वह भी इंटरनेशनल लेवल पर बनाये गया यानि कि स्नैबड्रेगन और मीडियाटक के प्रोसेसर को इनफिचर यह टक कर देगा तो इसका मतलब यह हंकि यह आरिम का प्रोसेसर होता है उसे तरह से प्रोसेसर काम करेंगी सक्ति प्रोसेसर को different types of categories में divide किया गया वह इसके performance और power को देखते हैं तो यह बहुत ही अच्छी बात है और यह different different level पर काम करेगी यानि कि यह अलग-अलग area में यूज होगा mobile के लिए अलग, IoT के लिए अलग, networking के लिए अलग और artificial intelligence के लिए अलग और यह different different field में काम करेगी तो सबसे पहला processor जो हमारे पास आता है वह है E-class processor यानि कि single core processor और यह processor छोटे-छोटे टास्क को पूरा करने में मदद करेगी तो बहुत ही अच्छी बात है दूसरा नंबर पर आता है C-class processor यानि कि यह processor mid-range applications के लिए डिजाइन किया गया है और सबसे बड़ी बात कि C-class का जो processor है वह पूरा का पूरा capability रखती है कि Linux जीसे operating system को run करा सके और बहुत ही अच्छी बात है यह तो बढ़ते हैं तीसरे नंबर प्रोसेसर के और तीसरे नंबर प्रोसेसर जो आता है वह आई-class प्रोसेसर और यह प्रोसेसर मोबाइल स्टोरेज मोबाइल नेटवर्किंग जैसे equipment को तयार करने के लिए डिजाइन किया गया है और इसका range रखा गया 1.5 GHz से 2.5 GHz तो यह बहुती है ची बात है तो पढ़ते हैं चोथे नंबर प्रोसेसर के और चौता नंबर को ससर जो आता है वह मर्टि को प्रोसेसर जानिकी टू को और एड को ठेट अप मिलने वाने ना उसके वह डिजाइन किया गया है और इसके अंदर भी is class का भी प्रोसेसर आ जाता है तो यह प्रोसेसर की नां से प्रेंबर की समझ बनाए गया है और प्रोसेसर बनाया है कि किसि को टास्क पूरा करने के इससे फिल करने के लीए से बनाए गया है और फिर सातमा नमर प्रोसेसर जो आता है लास्क में वह है वह यह प्लास प्रोसेसर है और इसे encouragement गया है छो बहुत इंकम्रक ने वाला इसरर दो डेखते हैं यह 30 केषट करती है यह देखने की बात होगी तो प्रोसेसर को आप कहा कहा चाहते हैं जैसे कि आप आप आटी में ले लो आटिफिसल में ले लो आप कहा कहा इसे देखना चाहते हो खरता है खरता हो आप आपको पसंद आयोगा अगर पसंद आयोगा लाइकष किचेगा अगर फ़ंडो सेट्व के लिए हुद्दी स्थार लोगरए पाँ